inside the mind, मन में किसके क्या चल रहा है वो जानने के लिए हमने ये वीडियो सीरीज शुरू की है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे subrata roy या Sahara Sri की। एक ऐसा शख्स, एक ऐसा जाना पहचाना चेहरा जिसको लोग गॉड मानते थे, भगवान मानते थे, लेकिन उन्होंने कितना बड़ा फ्रॉड किया, धोखा किया। आखिर उनके मन में क्या चल रहा था या अभी उनके मन में क्या चल रहा है। मैं मनोवैज्ञानिक Rajender Jodhpuria आज subrata roy या Sahara Sri के माइंड को खोलने वाला हूं। उनके मन की पूरी गहराइयां इस वीडियो में हम जानेंगे। जो तथ्य मैं आपको बताने जा रहा हूं, जो इन्फॉर्मेशन मैं बताने जा रहा हूं, वो मेरे व्यक्तिगत अनुभवों के आधार पर है। इसमें मैंने Face Reading का, बॉडी लैंग्वेज का सहारा लिया है। तो मेरी जो जजमेंट है, मेरी जो राय है, वो मैं आपको मनोवैज्ञानिक विश्लेषण के तौर पर बता रहा हूं। इसमें मैं कुछ पॉइंट भी डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहला जो बिंदु आता है subrata roy की ज़िंदगी का, वो है कि उन्होंने शुरुआत की लैम्ब्रेटा स्कूटर से। वो स्कूटर पर जाते हैं, लोगों को स्कीम बेचते हैं और स्कीम बताते हैं कि एक ऐसा बीमा है जिसमें आप निवेश करो, कुछ रुपए निवेश करो, ज़्यादा बड़ी रकम निवेश नहीं करनी है, 3 साल में वो दुगनी हो जाएगी। तो ये स्कीम उन्होंने गरीबों को बेची जो दिहाड़ी मजदूरी करते थे। तो शुरुआत में वो 10, 15, 20 रुपए जमा करते, फिर बढ़ाते गए। तो ऐसे ऐसे करके एक समय के बाद हर 15वां भारतीय सहारा में निवेश करने लग गया था। वो सहारा में निवेश करता था और सहारा का बजट या उनका टर्नओवर बहुत बढ़ता गया। शुरुआत subrata roy की बड़ी अच्छी हुई, लोगों का विश्वास जीता। लेकिन ऐसा वो क्यों कर पाए? ऐसा इसलिए कर पाए क्योंकि उनके चेहरे की या उनके माइंड की जो खूबी देखें, खासियतें देखें, तो उसमें सबसे पहली जो खासियत आती है वो है हिप्नोटिक पर्सनैलिटी। उनकी जो पर्सनैलिटी है, व्यक्तित्व है, वो बड़ा डायनेमिक और हिप्नोटिक है, बड़ा चुंबकीय, मैग्नेटिक व्यक्तित्व है। जो उनसे बात कर लेता है, उनके पास जाता है, वो उनका ही हो जाता है। उनके प्रभाव क्षेत्र में लोग बड़ी आसानी से आ जाते थे।
उनके चेहरे से या उनकी बॉडी लैंग्वेज पढ़ने से मुझे पता लगा कि उनका जो ओरा है, व्यक्तित्व का ओरा है, वो बहुत मजबूत है। उनकी आंखें बहुत मैग्नेटिक, बहुत हिप्नोटिक है। पूरी शारीरिक मुद्रा, पूरी आभा उनकी बहुत पावरफुल है, बहुत मजबूत है। तो ऐसा मजबूत व्यक्तित्व जब किसी व्यक्ति के सामने जाता है तो सामने वाले कमज़ोर व्यक्तित्व के इंसान हैं, psychology के मास्टर है नहीं, तो वो वही करते हैं जो सामने वाला व्यक्ति चाहता है। तो लोगों ने वही किया जो subrata roy ने उनको कहा। तो लोग उनकी चिकनी चुपड़ी बातों में आते गए और उनका बैलेंस बढ़ता गया। शुरुआत में उन्होंने पैसे लौटाए भी, पैसे लौटाते गए क्योंकि विश्वास जीतना है, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने पैसे लौटाना बंद कर दिया। अब एक समय के बाद जब इंसान के पास हद से ज़्यादा दौलत आ जाती है, शोहरत आ जाती है, तो इंसान लालची हो जाता है। और इसी लालच का शिकार हुए subrata Sri. उनके मन में भी जुनून आ गया था कि पूरी मानवता मेरे कंट्रोल में रहे और उनको एक सुपीरियरिटी पकड़ गई थी कि वो भगवान हैं, क्योंकि लोग उनके चरणों में गिर जाया करते थे, लोग उनके पैरों में सिर रख दिया करते थे। तो जब इतनी इज्जत, लोगों का हजूम जब लेटता है तो लालच आना, अहंकार आना स्वाभाविक है। और यहीं पर subrata roy के साथ गड़बड़ी शुरू हुई। उनके अंदर भी अहंकार आया, उनके अंदर भी लालच आ गया, क्योंकि बाद में उन, उनका व्यक्तित्व तो हमेशा से स्ट्रोंग था ही, लेकिन इसी स्ट्रोंगनेस के कारण उनके अंदर जो लालच आया, अहंकार आया, और उसी अहंकार लालच ने उनका पतन शुरू कर दिया। फिर उन्होंने मानवता के लिए कुछ नहीं किया। उनका जो लक्ष्य था, उनके मन को देखें कि वो कुछ करना चाहते हैं, उनके सपने बहुत बड़े हैं। subrata roy जैसे व्यक्तित्व या पर्सनैलिटी वाले इंसान बहुत बड़े सपने वाले होते हैं, उस और मजबूत इरादे और ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ते हैं और लोगों का साथ उनको मिलता जाता है। जो कमज़ोर व्यक्तित्व, कमज़ोर मानसिकता वाले लोग हैं, वो उनके इर्द गिर्द आते जाते हैं, उनकी टीम में शामिल होते जाते हैं। तो subrata roy के पास दो चीज़ें पावरफुल थी, एक तो व्यक्तित्व स्ट्रोंग था, दूसरा पैसा भी था। तो लोग या बहुत अच्छे अच्छे क्वालिफाइड या इंटेलिजेंट लोग उनकी टीम में आते गए और उन्होंने फिर नए नए बिजनेसेस करना, नए नए आइडियाज़ अपनाना वो शुरू कर दिया। लेकिन नए नए बिजनेस शुरू करने के लिए या नई स्कीम पर कार्य करने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है और वो पैसा आता कहाँ से है? या तो बैंकिंग से। लेकिन subrata roy के पास गरीब जनता बैंक ही थी, उनसे वो निवेश ले रहे थे, लेकिन अब लौटाना उन्होंने बंद कर दिया। उन्होंने आगे आगे स्कीमें देनी स्टार्ट कर दी, तो पैसे लौटाना बंद कर दिया और पैसा उनके पास आ ही रहा था। तो इसी पैसे से उन्होंने आलीशान घर बनाना, अपने राशि ठाट बाट पूरे करना, शाही शादी करना, तो अब उन्होंने पैसे उड़ाना भी स्टार्ट कर दिया। तो उनको लगता था कि अब उनका कोई बाल बांका कर नहीं सकता है, देश की सरकार कुछ नहीं कर सकती, कोई कुछ नहीं कर सकता। तो यही ईगो इंसान को मरवाता है और यहीं पर subrata roy ने मात खाई। तो उन्होंने एक समय के बाद सब कुछ गवा दिया, लोगों के साथ धोखाधड़ी करना, पैसे ठगना। तो ये कुछ बातें मैंने बताई है कि उनकी जो आभा है या उनकी जो शैली है उसमें शामिल था। ऐसे लोग शुरुआत में बड़े लॉयल दिखेंगे, लेकिन बाद में गुम हो जाते हैं। ऐसे लोग दोस्त बनकर आते हैं, लेकिन गायब ऐसे होते हैं, खोजने से भी मिलते नहीं हैं। ऐसे ही subrata roy हैं। ऐसे लोगों के अंदर subrata roy के माइंड को हम समझें तो एक पॉइंट आता है इमोशनल। कुछ लोग बड़े इमोशनल होते हैं, लेकिन subrata roy के अंदर कोई इमोशन नहीं है। उनके अंदर एक लॉजिक है, उनके अंदर ईगो ही है, है, तर्क है, विचार है, एक मिशन है, उसके अलावा कुछ नहीं है, इमोशन नहीं है। लोगों के दर्द का उनको कोई अंदाज़ा ही नहीं है। तो ऐसे लोग जब भी आप देखें या उनसे मिलें तो समझ लें कि ऐसे लोगों में कोई सहानुभूति, सिंपैथी, एम्पैथी कुछ नहीं होता। प्यार, करुणा से ये खाली होते हैं, ये अपने आप को ही सर्वज्ञ मानते हैं। ऐसे लोग पर्सनैलिटी डिसऑर्डर का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि ये खुद को ही सब कुछ या भगवान या खुद से ही प्यार करने लग जाते हैं, लेकिन दूसरों का कोई ख्याल इनको रहता ही नहीं है। इसके बाद सर्वहिताय सर्व सुखाय के बिंदु पर हम आते हैं। ऐसे लोग सर्वहित के लिए नहीं चलते, खुद के हित के लिए चलते हैं। खुद सब कुछ प्राप्त करना चाहते हैं, दूसरों को कुछ ना मिले। मानवता प्रेमी नहीं होते। ऐसे इंसान, subrata roy जैसे इंसान मानवता प्रेमी नहीं, खुद के प्रेमी होते हैं। खुद सब कुछ प्राप्त करेंगे, मानवता के लिए कुछ नहीं। ये शुरुआत में मसीहा जैसे लगेंगे, लेकिन मसीहा नहीं, दुश्मन साबित होते हैं, क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसे कार्य करने होते हैं ताकि लोगों का विश्वास जीत पाएं, कुछ जीतें, लेकिन बाद में वो रास्ते से भटक जाते हैं। लेकिन मैं ये जो रिपोर्ट बता रहा हूँ, मैं साइको analysis कर रहा हूँ, वो इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप बच पाओ। आप बहुत से और ऐसे लोग हैं, बहुत से ऐसे और आपके आसपास ही हैं, तो उन लोगों से कैसे बचें, तो मैं वीडियो सीरीज में सबका नंबर लगाऊंगा, किसी को नहीं बख्शूंगा। क्योंकि जो इंसान जैसे कर्म करता है उसकी सजा उन्हें वैसी मिलती है। क्योंकि प्रकृति का विधान सीधा साधा है, प्रकृति किसी का अहंकार बर्दाश्त करती ही नहीं है, वो सबका अहंकार ठिकाने लगाती है। तो उनके अहंकार को भी प्रकृति ने ठिकाने लगा ही दिया, बचा खुचा लग ही जाएगा। लेकिन नुकसान किसका हुआ? नुकसान देश का हुआ, जनता का हुआ, भोली भाली जनता का, गरीब जनता का हुआ। इस तरह की वीडियो सीरीज को आप देखते जाइएगा, मैं आपको माइंड का मास्टर बना के छोड़ूंगा। आज की जानकारी कैसी लगी आप मुझे बताइएगा।